Hello everyone, So यार आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं आप अपने Facebook अकाउंट को कैसे recover कर सकते हो यार ठीक है बहुत लोगों नो एक comment कर रहा है कि अपने Facebook अकाउंट को कैसे recover करें and यार मेरे पास यह गवारी बहुत जादा आता है, at least बहुत जादा तो मैं आपको इस वीडियो में मैं एक्जेक्ट आपको ही बताने वाला हूँ कि आप अपने Facebook अकाउंट को कैसे recover करोगे ठीक है and यार देखो scene बहुत simple है अगर आपका account बहुत पुराना था ठीक है जो actual में खो गया या फिर आप किसी region से login नहीं कर पा रहे हो पहला reason बहुत पुराना था तो उसे भी आप recover कर पाओगे दूसरा अगर आपका account का password reset करने में problems हो रही है तब भी आप इस चीज़ को fix कर पाओगे ठीक है and और भी 3-4 problems है जो आप easily solve कर सकते हो आप इस वीडियो को पूरा starting से end तक देखो ठीक है step by step आपको समझा दूँगा कि कैसे आप recover करना है ठीक है कैसे आपको recover करना है actual में and यहार एक और मैं आपको data दिखाता हूँ आप प्लीज एक बार देख लो ठीक है पहली बार कि हम पहले वीडियो को start करते हैं तो आपको सबसे पहले Chrome browser open करना है and आपको simply यहार पर type करना है facebook help ठीक है यह चीज़ें आपको मैं बता जाता हूँ आपको normally यह type नहीं करना है आप simply अपना incognito mode open करना ठीक है यह वाला section में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ 3.0 पर click करके यह incognito mode पर click करके तब फिर type करना and यही same चीज़ type करना है facebook help center जैसे आपको यह type करना है आपको simply यह first link पर click करना है and जैसे आपको सामने यह interface खुल के आज आएगा आपने simply क्या करना है बहुत सारे option दिखाई देगा आपको यहार पर login and password का option दिखाई दे रहा हूँ जो की छापवा आइकन से ठीक है आप simply इस पर click करो एक बार and याद रहे यार आप यह incognito mode पर कर रहे हूँ ठीक है and मैं incognito mode पर आपको इसले करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि screen recording capture नहीं कर पाता है incognito mode में मैंने third party applications use नहीं करना चाहा ठीक है and मैंने दूसरे smartphone से भी यह capture करने की कोशिस नहीं की so that's why मैं यह video simple रख रहा हूँ आप incognito mode में कर लेना है it's not a big deal अब आप यहाँ पर यार तीन चार चीज़ें आपको दिखाए देगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो and जैसे मैं इसको open करता हूँ अब आप देख सकते हो यहाँ पर लिखाओ fix login problem login help में यहाँ पर आपको बहुत सारा चीज़ दिखाए देगा आप चाहाँ तो पहले यार फेक जो फेक इस questions होते हैं वो पढ़ सकते हो ठीक है यहाँ पर देख सकते हो अब ही मैं क्या करूंगा पासवर्ट help में जाओंगा यह पासवर्ड वाला help section के अंडर यहाँ पर यहाँ पर यार यह दो मेजर प्रॉब्लम्स होते हैं किसी भी लोगों का पहला तो यह अनेबल टू रिसेट पासवर्ड विकाओ जो पासवर्ड रिसेट लिमिट मानलों आपने 24 आर्स के अंदर लिमिट्स को क्रॉस कर रखा है और उसका वजह से आपने पासवर्ड नहीं रिसेट कर पा रहे हो तो आप यह first option क्लिक करके उसका solutions के regarding जा सकते हूँ, second है problems with resetting your Facebook password, suppose you don't know how to set up a password और you don't know how to reset the password, ठीक है आप simply इसके अंदर जा करके open करके देख सकते हैं, मैं भी आपको दिखाऊंगा demo, ठीक है, don't worry, जो third चीज़ है वो recover your Facebook account, if you can't access your account email address और mobile phone number, सबसे बड़ा and major issue है, काफी लोग पूछते हैं कि मेरे access पे कुछ भी नहीं है, ना email है, ना phone number है, जो बंदा या फिर जो भी target, जो भी target करने वाला बंदा है, वो अपना email और अपना phone number को add कर रखाया, तो यार how to gain the reaccess of that particular account, त यहां पर देखो, एक normal सा articles है, ठीक है, this article is for people who are having problems logging into the Facebook, because they no longer have access to email addresses, ठीक है, I hope तुम्हें यह समझ में आ जागा, बड़ा simple है, यह problems यह दिखाता है, कि जिन बंदों ने यार Facebook account को login नहीं कर पा रहे है, email address, mobile number ना link होने के कारण के account से, if you can access your account, email address, phone number, learn how to receive your password, अगर आप access क पा रहे हो, अपने email और यह passwords, तो आप इसके थूरू जाना है, ठीक है, इस link पर click करने के पार, लेकिन अगर आप नहीं कर पा रहे हो, तो आप simply आप देख सकते हो, first try this link लिखा हुआ, you may be able to recover your account by visiting facebook.com slash hacked, हना, यह चीज़ आप ensure करोगे कि आपका account, एक्च्वे में यार किस मैं इस section में जाता हूँ, problems with resetting your facebook password, मैं आप resetting your password करता हूँ, let's suppose मैं करता हूँ, ठीक है, अब get to change your password on facebook, if you are already logged in, अगर आप अपका account logged in है, तो आप इस process को read करके अपना password change कर सकते हो, ठीक है, लेकिन यार याद रखना, मैं यह assume करके चल रहा हूँ कि कापी लोगों का account उसक आपके phone में आपका account नहीं है, आपको actual account recover करना है, ठीक है, तो यहाँ पर दोको लिखा हुआ है, resetting your password, to reset your password, if you are not logged in in your facebook account, अगर आपके phone में आपका Facebook account login नहीं है, तब password को कैसे reset करें, सबसे most important चीज़, ठीक है, आप दोको लिखा हूँ, tab forgotten password, जैसे आप इस पर click करोगा, आ type the email addresses, mobile numbers, या full name, या फिर username, जो भी आपने account बनाते वक्त रखा था, अब जैसे उस पर डालोगे कुछ भी, फिर आपको search button पर click करके आगे जाना है, ठीक है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, just don't worry, मैं आप या खाता हूँ, different mobile, यहाँ पर देको लिखा हूए, you will need, for security reason you won't be able to use the same mobile phone number that you use for two-factor authentication, ठीक है, तो मैं अभी इस पर click करता हूँ, let's suppose I am clicking on it, मैं यहाँ पर आया हूँ, and मेरे सामने यहाँ पर एक option दिखाए देगा, फिश्वी इकांट सेटिंग, just give me a second, I think मेरे video screen recording हो रहा या नहीं, यहाँ मैं चेक कर रहा हूँ, okay, so यह perfect record हो रहा ह यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, अगर आपका यह सब नहीं, इसके थूरू अगर आपका एक अकांट रिकावर नहीं हो पा रहा है, यहाँ पर देखो एक option र लिखा हुआ, if you are still having trouble, we can help you recover your account, ठीक है, आपको simply इस लिंक पर click करना है, यहाँ पर वो आपको suggest कर रहा है, Facebook आपको install करने के लिए, आपको install करने के ज़रूरत नहीं है, आप simply यहाँ पर मैंने बोल रहा था नहीं, या full name, email address, mobile number, ठीक है, यह डालो, यह username डालो, ठीक है, जैसे मैं डाल लेता हूँ, मैं अपना किसी दोस्त का number डालता हूँ, या फिर कुछ भी, actually मैं Facebook नहीं यूज कर मैं नहीं, ठीक है, तो मैं किसी random person का number टाइप करता हूँ, और देखते हैं किसका account आता है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ, 95085-91-196, ठीक है, जैसे मैं इतने टाइप करूँगा यार, आप देख सकतो, इससे जो भी बना accounts होँगे, वो यहाँ पर I think, list हो जाना चाहिए, और इससे बहुत सारे account बना है, यह मैंने रेंदमने ट्राइप करा था, ठीक है, यह मेरे एक दोस्त का number है, so I found so many accounts linked with this phone number, and आपका जो भी account होगा, आप उस account पर click करना है, and आगे का process बड़ा simple है, let's suppose I am, मेरे को यह account चाहिए, suppose इस account को recover करना है, तो मैं इस पर click करूँगा, ठीक है, and यहाँ पर देख सकते हूँ, यह आपका account दिखेगा, अब यहाँ पर password है, आपको password याद नहीं देगा, क्योंकि आपको login करनी है, and अगर आपको password याद रहता है, तो आप यह step करते हैं, तो आपको password याद नहीं है, तो आप क्या करना है, try another way पर click करना, and आगे के process में वो आपको guide करते हैं, यह मेरे दोस्त का account है, तो मैं आगे एक नहीं करकर दिखा सकता हूँ, ठीक है, So, I hope कि तुम्हें सब को समझ में आ गया होगा, and मिलते हैं किसे next video में, अगर इस video पर इस video के regarding कोई भी यार, query हो, तो please comment section में comment करना मत बुनना, And एक और चीज़ यार, आप लोग video को share भी जरूर करो, ठीक है, क्योंकि यार, अगर आप share नहीं करोगे, तो हमारी जो video के engagement, अवर रोल डाउन हो जाएगा, And आप लोग यार comment करो कि कौन सी video चाहिए, अभी एक बंदे ने recently comment कहता है, मैं आपको दिखा देता हूँ, Just give me a second, let me pause this video, यह कुछ comments है, जो मैं दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर क्या है, How to create unlimited Facebook accounts with termux, Please upload video, ठीक है, यार, यह भी 52 minutes ego का comments है, तो अगर आपको बहुत सारे Facebook accounts creates करने हैं, with legal तरीके, जो Facebook मैं ने already बता रखा है, तो आप वो तरीका यूज़ कर सकते हैं, अगर आप बोलोगते मैं इस पर वीडियो लाओंगा, ठीक है, और यह बहुत सारे हैं यार comment, अगर आप लोग serious हो जागों, किसी भी comment के उपर, I will definitely fetch a video on that particular topics, ठीक है, और यार, और यह बहुत सारे चीज़, अगर आप कुछ special सिखना चाहते हैं, तो please यार, हमारे WhatsApp group and Telegram channel को join करना मत बुलना, ठीक है, तब तक के लिए, और मिलते कैसे, नेक्स वीडियो में,